तो गाइस अगर मैं आपसे पूछूँ कि वर्ल्ड में सबसे पहले नोबेल अवार्ड किसको मिला तो आप क्या कहेंगे? तो चलो आपको मैं ही बता देता हूँ कि वर्ल्ड में नोबेल अवार्ड सबसे पहले विल्हम रोंटजेन को एक्सरे की डिस्कवरी के लिए 1901 में दिया गया। आज के इस टॉपिक में हम डिस्कस करने वाले हैं एक्सरे क्या होती है, इनकी इंपॉर्टेंस हमारे लिए क्या है, types of X ray, properties of X ray, advantage of X ray, disadvantage of X ray, history of X ray. क्या एक्सरे से कैंसर हो सकता है? इस क्वेश्चन आंसर भी आपको इसी वीडियो में मिलेगा। हिस्ट्री ऑफ एक्सरे जर्मनी में जन्मे विल्हेम रॉन्टजन का जन्म जर्मनी के लेनेट नामक प्लेस पर हुआ था। इनके पिता एक फार्मर थे। उनकी एजुकेशन हॉलैंड में हुई। ईयर 1885 में वह बुर्जबर्ग यूनिवर्सिटी फिजिक्स के प्रोफेसर पद पर सिलेक्ट किए गए। यही उन्होंने एक्सरे की डिस्कवरी की। अचानक से हुई एक्सरे डिस्कवरी की स्टोरी भी बड़ी इंटरेस्टेड है। वह अपनी लैब में एक ही कैथोड रे ट्यूब पर कुछ इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे। उन्होंने पर्दे गिराकर लैब में अंधेरा कर रखा था और ट्यूब को काले रंग के गत्ते के डिब्बे से ढक रखा था। रॉन्टजन ने देखा कि ट्यूब के पास में रखे कुछ बेरियम प्लेटिनो साइनाइड के टुकड़ों से एक प्रकार का लाइट जगमगाहट के साथ निकल रहा है। तब उन्होंने चारों ओर देखा तो पाया कि उनकी मेज से कुछ फुट की दूरी पर एक पर्दा भी चमक रहा है। ये देखकर उनकी हैरानी का ठिकाना न रहा, क्योंकि ट्यूब तो काले गत्ते से ढंकी हुई है और कैथोड किरणों का बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं है। उन्हें यह ट्रस्ट हो गया कि निश्चय ही ट्यूब से कुछ अननोन रे निकल रही है जो हेवी कागज से भी पार हो सकती है। उस टाइम इन एक्सरे के सब्जेक्ट में कुछ नॉलेज न था, इसलिए रॉन्टजन ने इनका नाम एक्सरे रख दिया। एक्सरे वर्ड का अर्थ है क्या? अपने इन्वेस्टिगेशन के दौरान उन्हें एक्सरे के कुछ प्रॉपर्टीज पता लगे। तब उन्हें एक बहुत ही महत्वपूर्ण किंतु सरल विचार सूझा। उन्होंने सोचा कि जैसे नॉर्मली लाइट से फोटो फिल्म इफेक्टेड हो जाती है, हो सकता है इन रहस्यमयी एक्सरे का भी फोटो फिल्म पर कुछ प्रभाव पड़े। इस थिंकिंग को इन्वेस्टिगेशन के लिए उन्होंने एक फोटो फिल्म को डेवलप किया। उन्होंने सबसे पहला मेडिकल एक्सरे लिया जो उनकी वाइफ बर्था के बाएं हाथ का था। प्रोफेसर रॉन्टजन की वाइफ ने रिंग पहन रखी थी। एक्सरे के लिए गए उनके हैंड के एक्सरे में ये रिंग क्लियर दिखाई दे रही थी। ये पहला अवसर था जब किसी ह्यूमन के बॉडी पार्ट का एक्सरे लिया गया था। एक्सरे के इन्वेस्टिगेशन रॉन्टजन उनके दो फ्रेंड जिन्होंने इनमें के बारे में अत्यंत महत्वपूर्ण योगदान दिया था। Properties of X ray. X ray A part of the electromagnetic spectrum, they travel in straight light. X-ray are invisible. They have no mass. They travel at the speed of the light. They travel in straight line. They have very short wavelength. They are unaffected by electric and magnetic field. They cannot be reflected. They have a high penetrating power. They are stopped by metal. The speed of X-ray is 3 into 10 to the power 8. Types of X-ray. मुख्य रूप से एक्सरे को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। One soft X-ray, two hard X-ray. अब इन दोनों प्रकार की एक्सरे के बारे में विस्तार से स्टडी करते हैं। वन सॉफ्ट एक्सरे ऐसी रेज होती जिनकी पेनिट्रेटिंग कैपेसिटी कम होती है, जो केवल कोमल पदार्थों को ही पार करने की क्षमता रखती है। सॉफ्ट एक्सरे इन किरणों की तरंग दैर्ध्य का मान उच्च होता है तथा इनकी आवृत्ति का मान निम्न होता है। टू हार्ड एक्सरे जिन किरणों की भेदन क्षमता बहुत अधिक होती है, अर्थात जो कठोर पदार्थों को भी आसानी से भेद सकती है, ऐसी किरणों को हार्ड एक्सरे कहते हैं। इनकी तरंग दैर्ध्य कम होती है तथा आवृत्ति का मान उच्च होता है। एक्सरे का उपयोग वन रेडियोग्राफी में इनका उपयोग किया जाता है। टू किसी भी क्रिस्टल की संरचना अध्ययन एक्सरे की मदद से की जाती है। थ्री डायग्नोसिस क्षेत्र में एक्सरे का बहुत महत्व है। फोर कर्कट रोगों की जांच एक्सरे की सहायता से किया जाता है। फाइव रेडियो चिकित्सा के क्षेत्र में। सिक्स एल विभिन्न प्रकार के प्रयोगों में इन किरणों का प्रयोग किया जाता है। कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट जो इससे पहले शायद आपने कभी सुने होंगे। वन विल्हम रॉन्टजन ने एक्सरे की डिस्कवरी अचानक हुई थी। असल में वो एक दिन वैक्यूम ट्यूबों के साथ कुछ प्रयोग कर रहे थे, तब अचानक उन्होंने विचित्र तरह की विकिरणों को महसूस किया। बाद में पता चला कि ये साधारण तरंगे नहीं थी। टू एक्सरे की खोज के लिए विल्हम रॉन्टजन को साल 1901 में नोबेल पुरस्कार मिला था। थ्री विल्हम की पत्नी अपने पति के आविष्कार से खुश नहीं हुई थी। उन्होंने अपने हाथ की डरावनी छवि देखने के बाद कहा कि मुझे ऐसा लगा कि जैसे मैंने अपनी मौत देख ली हो। फोर एक्सरे की सहायता से चिकित्सा के क्षेत्र में काफी लाभ होने वाला था, इसलिए विल्हम रॉन्टजन ने इसका पेटेंट नहीं करवाया, क्योंकि वो चाहते थे कि उनके आविष्कार से हर किसी का लाभ होना चाहिए। सिक्स एक्सरे की खोज के शुरुआती दिनों में रॉन्टजन एक्सरे लेने के लिए एक जिंक और सीसे के बक्से का इस्तेमाल करते थे ताकि उनकी प्रयोगशाला में पड़ी फोटोग्राफिक प्लेटें खराब न हों। इस जाने अनजाने में उन्होंने एक तरह से खुद को भी सुरक्षित कर लिया था। शुरुआती समय में उन्हें पता नहीं था कि इन विकिरणों के ज्यादा संपर्क में रहने से उन्हें कैंसर जैसी भयानक बीमारी हो सकती है।
सेवन एक्सरे की वेवलेंथ विकिरणों से कम होती है, जिसकी वजह से ये ज़्यादा शक्तिशाली होती है। एक्सरे की वेवलेंथ दिखने वाले प्रकाश से भी कम होती है। एट जिन वैज्ञानिकों को एक्सरे से होने वाले नुकसान के बारे में पता नहीं था, उन्हें कई तरह की समस्याओं जैसे कि जलन, बालों का झड़ना और कैंसर जैसी बीमारियों का सामना करना पड़ा। नाइन कलीनस डेली पहले व्यक्ति थे जिनकी मौत एक्सरे की वजह से हुई। उन्होंने थॉमस एडिसन के एक्सरे लाइट बल्ब पर कई साल तक काम किया था, जिसकी वजह से उनके शरीर में कैंसर के कई घाव हो गए और महज 39 साल में उनकी मृत्यु हो गई। टेन जब एक्स किरणें हमारे शरीर से गुजरती हैं, तब कुछ किरणों को हमारे शरीर के बाहरी और अंदरूनी अंग रोक लेते हैं, जबकि कुछ किरणें बीच से गुजर जाती है। इसकी वजह से ही हमारे शरीर के अंदरूनी हिस्से की तस्वीरें एक्सरे ग्राफ पर बन जाती हैं। इलेवन एक अनुमान के अनुसार अमेरिका में 0.4 परसेंट कैंसर के मामले सीटी स्कैन की वजह से पैदा हुए हैं। 12 मेडिकल फ़ील्ड में सबसे पहले एक्सरे 8 नवंबर 1895 को किया गया। उसी दिन से वर्ल्ड रेडियोलॉजी डे बनाया जाता है। मेडिकल फ़ील्ड में सबसे पहला एक्सरे उनकी वाइफ का ही था। अगर आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।